कि एग वेलकम है विर्मन कैसे आप सब भैतर है बढ़िया होंगा से मैं उम्मीद करता हूं हम बात कर रहे थे नॉर्मल डिस्टिपूशन के पहरे में तो देखो नॉर्मल डिस्टिपूशन के लिए जब हम बात कर रहे थे तो हमने इसकी प्रॉपर्टेज वगेरा देखी थ डिसनकी समाने और इसके साथ ही इस नॉर्मल डिस्टिपूशन के साथ हम जो हमारा इसकी अनसा और जो कॉर्टोसिस है हो भी हम कम्पलीट करेंगी सर्क्यावात कर से इतना सारा एक साथ तुझे वह जो कॉर्टोसिस और एसका Ilisga मों करते हैं तो आपन दिखेंगा अपन य कि एवल सब्सक्राइब कॉनौर्म ऩीटी फईए निःपिलिकाशन ओम नर्मट दिस्टिबूटिरन सीङ मरह स्थी ओंली मैंनी सльय साइन्स सब्जेक्ट गॉल सेंस सब्जेक्ट मैंनेल मेनकी कमर्स एटी सिंफंद द маг याप्लिकेशन in तो आपको कि सीए फाइनल के अंदर एक चैप्टर है पाइट घर गए उस चैप्टर को पड़ोगे न तो आपको लगेगा क्या इससे तो अच्छा तुम सीधा करते कि नॉर्मल डिस्टिबूशन पड़ेंगी और ऐसे बहुत सारे चैप्टर जो है जिन के अंदर क्या लगत है आप खुद ही सोच के देखे अपने बात की थी वही जैसे सबसे एक्स्रीम पर बहुत कम होते हैं दोनों साइड एक्स्टिम जो है मिलब एकदम गरीब और एकदम अमीर कम है एकदम दूबले और एकदम मोटे कम है जो सबसे जज़्जादा क्वांटिटी जो हो वीच व जैसे कोई क्लास के अंदर कोईशन पूचा जिसमें से 99 जो है उन्होंने गलत आंसर दिया और एक ने सही दिया है तो उस केस के अंदर अगर आज की सिच्वेशन बात करें तो एवरेज क्या आएगा गलत वालों कहीं आएगा और ज्यादा दुनिया फॉलो किसे करेगी इसी क को करेगी वह ऐसे गर अगर आपन अबन बेखत की सबसे देकिं और सखी तो यह जो है निता आ बहुए को दो होना चाहिए और बड़िया होना चीए पड़ा लिखा होना चीए सही कर ने वाला होना चीए यह थो होना चीए ठीक है लेकिन ऐसा आयं क्यों नियों कि normal distribution कियसे만 थो जादातर लोग कैसे जादा तर लोग घाइमाने जादा तर लोग जो रिए खरी करने में इंट्रस्टेट ढहते हैं मुखा मिलते सही वो कर लेते हैं तो देता जो ए वो क्या है एक तरी के से उसको घर fill करै हो तो अस़ी अधर एक तरी के अंदर नेता भी कैसा हो उसी की चलती है मैजोरिटी का रूल चलता है तो उस केस के अंदर अगर आपन यहां पर बात करें हम तो यह बहुत सारी जगे लगता है कि अगर एक्स्रीम वाली सिट्वेशन नहीं था उमारा बाइन इस्टिबूशन उसिंगे लिगता है तो प्राइल हमने की ठीक है लेकिन उसमें जो बहुत ज्यादा एक्स्ट्रीम सक्सेस की चांसे इसका में और ज्यादा चांसे जो मोडरेट तो उसके इसके अंदर वह भी अपने आप से क्या हो जाएगा नॉर्मल डिस्ट्रीविशन हो जाएगा समझ पारें कि ज्यादा फेल जाके यहां बन सकता है यह पोजिजन डिस्ट्रीविशन आल सो फोर लार्ज वैल्यों अब देम अप्रोच नॉर्मल डिस्ट्रीविशन और यह पोजिजन हो भी अगर बाद उसमें भी ज़्यादा करोगा आप कॉंटिटी तो वाल्टीमेटली क्या हो जाएगा नॉर्मल अगर वह पना रहा है तो ज्यादा मोटे लोगों कंसीडर करके नहीं बनाएगा ज़्यादा पतले लोगों कंसीडर करके नहीं बनाएगा वो बीच वाली जो ज़्यादा अतर जनता है उसके साब से करेगा क्लियर नॉट ओनली दिस्ट्रीविशन अब डिस्क्रीट रेंडम वेरियाबल दिस्ट्रीविशन अब टीचाई स्कूर और आफ आल्सो टेंटो नॉर्मल डिस्ट्रीविश अगर अगर आप पड़ोगे न मतलब सेंपलिंग अगर पड़ोगे जैसे जैसे संपल साइज बड़ोगे बड़ा हوجा ना वैसे वैसे क्या होगा द। नॉर्मल डिस्ट्रीवीश्टेविश ने जो आता जाएगा समझ जीएगा देक्म जैस्ट आपने लोगों लोगों को study किया ठीक है दस में से हो सकता है कि पाँच लोग जो ते वो बहुत ही रिच थे ठीक है और दो लोग जो बहुत ही घरीब थे लेकिन तीन लोग जो वो क्या होगे थे मोडरेट थे लेकिन यहीं पर आप सैंपल साइज बड़ा देते हैं इस दस की जगह 1000 के करेंगे हैं और जैसे ही आपने क्या कर दिया कर दिया ठीक है तो और हजारे सार नाइंटा डाऊट यह नहीं पहने इबाते हैं तो जैसे जैसे आप संपल सइच बड़ाते जाएंगे न systwość की तरफ जाता हो घोगा तो उसमाज सकता है एकसेप्सिनल राइटम हो जाए समझ पारे मत लेकिन जैसे चुर्पल बढ़ा होगा वैसे एकसेप्स लाइटम क्या होते जाएंगे कम होते जाएंगे समझ पारे मत कि भई आमने जैसे बहुत ज़ादा निकल जाए लेकिन अगर आप दू हजार लोगों को गरे तो उसमें नॉर्मल ही पांट है जो बहुत ज़ादे इंटेलीजेंट निकलें और वहर जेगे पांच ही निकलें ऐसा नहीं कि एक जगे बहुत ज़ादे सब्सलिन तो सब्सक्तौत नॉर्मल की तरह मैं शोब कि में ऐसी ऊकते हो कि नको यह यह निस यह तो डेमोक्रेसि को अभी तरह करते हो है कि आइडल डिमोक्रेसी क्या होती है मनलु होती राजनिती आंदर पर ते हैं तो इसके अंदर वाग आप मार्केट पड़तो उसके अंदर भी इस अवरी चीज़ आप देखते हो तो डेमोक्राशी कैसी होने चीज़ किस तरीके से होने चीज़ आज के टाइम हम जो है वह क्या कह रहें कि लोगतंत्र लेकिन क्या बारत सही माइने में लोगतंत्र है क्या नहीं क्यों सर क्यों कि मरें अखिर चाहिए प्याग्यप्यों कि आप बडेख़ु को जीत सकता है क्यों जींप सकते है कि मुल्य भी पार्टी सकते नहीं बडिदी अगो दो क्यों गिंटेट में आज उत्वरे दानत्र हता है उत्या अवर में रिग फ्यकोद शीचार खिया जिससे उर अघरी लेकिन अपने को दोई डिलो Griffin तो वह इस तरीकें तो वैसा बैसे ल nuanced आपको अलग video से अब सर यह भी आße तो स्कीवनेशन होगा यह तो狼ोज नॉर्मलaran टाइब ओंग तेन्टे सेघनמר वहुजार गीust मिलेंगे इस तरीक से समझ पार हैं तो यहां पर हम बात करते हैं इस्टेंडर नॉर्मल डिस्ट्रिबिशन क्या होगा जैड एज मीडियन एंड मोड और एकुल तो देखो इसको क्या कहते हैं जैड कहते हैं यह जो वैल्य जैडिया पर इस टेबल को इसकी वैल्यो जो कहलेट तो इसका जो एकुल होंगे और प्लस होने इस साइड उनका नॉर्मल डिस्ट्रिब्योशन ये भी है समझेगा नॉर्मल डिस्टिपीशन जैसे आपका मीं मीडियन और मोड तीन नों यहां पर है और वह मान लिए से तो आपकी नॉर्मल डिस्टिपीशन तो है ठीख है इसमें क्या हुगे 20 के आगे की साइड में और यह यहां पर क्या होंगे एक तो यह भी नॉर्मल स्टिपीशनि यह नार्मल नार्मल स्टिपीशन से पहले हैं जीरो हो इस साइड में पॉजिटीव हो और सएड में क्या हो नेगेटिव हो कि देस्टेंड डेविशन आप जैड जो उसका एक होना ची आल सुद एप्रोक्सिमेट वैल्यों में डेविशन कॉंटाल डेविशन जो पॉइंट एट और पॉइंट सिक्सेवन फाइफ रे रेस्पेक्टिव लिए ये के बाद अरे भाई आपने पड़ा का नेक दस का बार का और पंद्रा का रिलेशन्सिप तो इसा तो कहां पड़ा था भाई ऐसे मत कर रहा है पढ़ते रही है साथ साथ पढ़ते रही है नहीं तो थोड़ी टाइम बाद में वाकई गजनी बन जाओ तो वह जो आपने प्रोपर्टीज बढ़ी ती ना वह सारी सारी कैस की थी इस नार्मल डिस्टिबिूशन के साब से थी अगर यह ऐसा होता एक साइड में जुका हो था तो उसे हपन अस्यमित्री इस नीटर नॉमल्म डेस्टिबिशन में साथ में की साइड में जाएंग और यह जो टू टेल हो कभी भी टाच नहीं करेंगे यह लाइन इसके निजदीक में जाएगी लेकिन horizontal कभी इसको टच नहीं करेगी यह इस तरीके से इसके है यह इसके property अब सब्सक्राइब आपने क्या का कि जैट जो वह इस तरीके से जैट की वैल्यू के अलट करते इस पे पूछा भी जाए सकते हैं देखिए यह जैसे इसकी application में समझा जाएगे आपको देखिए जैसे आपका में जो हो अठारा परसेंट है और standard deviation जो तीन परसेंट है clear अब किसी ने पूछा आप से कि बताईए आप से पूछा कि कि बताईए कि कितने परसेंट चांस है क्या पूछा आप से कि कितने परसेंट चांस है कि हम 24 परसेंट से ज्यादा कमाई तो देखिए यहां पर फिर जैड़ वैल्यू से अपन पता करते देखो में अठारा परसेंट अगर इसकी अपने को क्या मिल जाए वैल्यू मिल जाए अगर इसकी अपने को वैल्यू मिल जाए तो अपन क्या कह सकते हैं इतने परसेंट चांस है कि हम 24 परसेंट से ज्यादा कमाई और इससे कम जो है वो क्या है यह वैल्यू क्या है परसेंट और तेरा पुनेट उनसाट परसेंट अपना फले लोत चौन दढ़ा अपने अजजत को चोटर्यशर चौदा ले लेए ना फले रहे हैं समझेगा यहां तक का 34 % परसेंट यह रह시면 on के लिए निए 3 serful तो कितना होगा चोफिस अर्च उझाउड यह हो गायी लिए के आठ और चार अरताने मृषिल वह ऑ All-Star いजारें है जबाताने मीश दो परसुंट परे Electril adventure तो टेपीस होता तो हो तो सिखने डिविशन सीदा नहीं होता है तो हम क्यास हैं डेट गट एक्ष कितना क्या जो 24 बाइटेकल ये तो आपका बेसिक नॉर्मल डिस्किबूशन अभी आपको नॉर्मलधिक नॉर्मल दिस्टिमूशन कि अब नॉर्मल डिस्टिप्यूशन के याग एक्स्टेंशन जो वह क्या है कि इसके उन्हेस और कोटोशी से क्लियर है आप भी सोच रहे होंगे सब्सक्राइब पता नहीं कौन से तबेले से जो है वह क्लासे ले रहे हैं कि साधियां बहुत ज़्यादा है और इस वज़े से गाहों आना पड़ा है और गाहों से क्लास ले रहे हैं और कि यहां जो है वो कि खेट से क्लास ली जा रही है और यहां पर इस तरीके सावाज तो गाई बेंस तो गो मेरे यह क्लिए मेर्जर सबस्क्यूनेस एं कोड़ोसिस पहले अपन देते हैं फिर इसको पड़ तो लेंगे यह तो थे यह बाद में देखे लेंगे पहले देखो दो चीज़ें एक तो है इस के उने से देखिए हम जो अल्टिमेट लिए वो क्या करना चाहते हम डाटा को समझना चाहते हैं मैं समझेगा कि हमारा मैं अब्जेक्टिव क्या था अभी तक हमने जो पड़ा वो पूरा का पूरा देख लीजिए हम मैंली क्या करना चाहते थे डाटा को समझना चाहते थ कुछ डाटा लिए जैसे कंपणी के प्रफिट के कुछ डाटा लिए और उससे अनुमाल लगाना चाहते थे इस साल कितना कमाएंगे क्लिर है तो बहुत सारे सालों के डाटा ते जैसे 2000 एक से लेके अपने पास 2020 तक के डाटा थे और Efendimiz shelter coach कि हि doable हिर साल का पर्षेश दिखा प्रॉफिट देखा और सब कुछ कि इतने अगे हैं और अपन प्रविट को स्टडी करना चाहते हैं और अपन चाहते हैं को 2021 में क्या कमाएंगा दो다면 बाइश में क्हाणा है कि hedge है एमने च्छाय क्या जिसाल 50 कि अच्छाब 2 पर सेन परसेन कमाया एक साल 2 U S NIH breaking साल 15 कमाया एक साल 25 कमा इस तरीके से каж अब कर्पर यह को रहे एक शाल 25 कमौत a कभी 5 पर सेन कम आ रहें हम यह भी नहीं कहाद है 50 कमायं करो कभी 30 पर संट भी कमा तो हमने पैले तो इसका क्या क्या एवरेज लिए और मुझे अपना 18-18 एप पिर दूसरा कोईशन आया कि 18 संट पक्क आए गए तरह पर संटी कमएगा पिर हमने देखाए कि यह कभी तो 30 पर बहुत पांच को पर शॉब्या नहीं के सकते यह क्या एक तरहिके से रिप्रिक्वेंसी डाद नार मुलब देखा कि एधर कितना जा सकता है ऐसे तो उसका हां Expedition तो यह मने डिस्पर्शन वागी रहा से हपना और इसकी स्टडी की फिर हमने का कि अगर इस कंपनी को बड़े तोर पर देखें तो कंपनी नॉर्मली जो वो कोई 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 फ्रिक्वेंसी डिस्टिबूसन जो वो इस्टडी मतलब फॉलो करती होगी और बात के परसंट परसंट कम बीस परसंट एक इस के चांसे यह सुआिए था जाता है रात控 कर देखें आइक्छूंडरम परसंट बहुत यह जो नॉर्मल डिस्टिबूशन था इसे नॉर्मल डिस्टिबूशन के अंदर क्या हो सकता है एक तो सकता है पर्फेक्ट नॉर्मल डिस्टिबूशन यह जैसे यह तो एक तो पर्फेक्ट नॉर्मल डिस्टिबूशन जो वह इस तरीके से था ठीक है अब हो सकता है कि क्या इस नॉरमल डिस्ट्डिबुशन में कुछ, तेजसाँ पर न जाएं नहीं के या तो ये इस तरहिके सब्सादें या ये कि इस तरीखे सब्सादें रहे इस तो देखो ये तो परफेक्ट है इसे तो अपन क्या ह्या रहे थे सेमेट्रिक तेज़ आगैए एक हैते अभी लास्त सिंगे अंधर नौर्मल क अधर रिज़ात की होपन तो या दोनों क्या है इसको हपन क्या कहते है तो आ सिमेट्रिक का मैं एह समझेक हुआ है हिंदी में देता हूँ ता कि आपको अच्छे समझा एक मतलब स्टॉ ले एग़ार कि अधर इदर या या तो एक साइड में राइट साइड केंदर काहिए किसी साइड के अंदर जाधा फैला हुए एक तुब परफेक्ट बॉटिशेप से टीक है और एक जो वह जिसीव हूए इक यो इनदर अ आज पाल क्लिली रें इनको अपन क्या करते हैं इस congress को यह कहते है इस क्यूड इसको यह क्या करते है अária its तो यह हो गया इसके उड़ है या नहीं है यह तो आपने इस्टेडियो पर इसके उन्हेस होगा फिर आप एक तो और वर्ड यूद कर रहे हैं यह कोड़ो से समझेगा अब देखिएगा अलग अलग नॉर्मल डिस्ट्रिबूशन बताता हूं बताईएगा कि क्या यह नॉर् यह नॉर्मल डिस्ट्रिबूशन है भई नॉर्मल डिस्ट्रिबूशन है तीक है करे यह नॉर्मल डिस्ट्रिबूशन है ना जी सर्य नॉर्मल डिस्ट्रिबूशन है यह यह नॉर्मल डिस्ट्रिबूशन है यह नॉर्मल डिस्ट्रिबूशन नॉर्मल डिस्ट्रिबूशन समझेगा पर नॉर्मल डिस्ट्रिबूशन क्या कहता है दोनों लाइन इंट्रसेक ल सबसे जादा क्लीर है तो ये सारे सारे लेकिन आपको डाइग्राब देक बताएं यह सारे एक जैसे क्या एक ज से नहीं कि अंदर अगर आपन बात करें तो इसके अंर क्या बीच में सब मांद है वो सेंटर के अंदर क्या है जो वेल्य है वो ज़्यादा है ठीक है और इसके अंदर सेंटर में वेल्यू मॉड्रेट है नॉर्मल है और इसमें क्या है सेंटर में वेल्यू को मैं लेकिन है तीनों को तीन नौर्मल डिस्ट्रिबूशन तो यह इसकी पीग इसकी उंच प्रोइफ अधि पीक जो उसकी उंच और इसका फैला के जिसके इडियो कौन करता है सिस्तों कोटोसेस बताता है कि आम कोटोसेस के तक भैहा है कुछ वी जया नस्था एकी सब्सक्राइब डरीन john da पीक ओला है और आधा वेल्यू जो वो विच्ट में ऐसा ए यह उससे कम पर आना यहापर यह ज्यादा पहला हुआ है समझेगा आपको एक ग्जामपल समझा दे दूङ दोग कंट्री एक कंट्री जो इसके अंदर का आ कि सिर्फ एक पर्सेंट लोग जो वह बहुत पैसे वाले और एक पर्सेंट लोग जो बहुत गरीब है बाकी नार्मली सब मिडल क्लास है एक और है जिसके अंदर कैं करा पांच परसेंट लोक १ुछ ज्यादा पैसे वाल रंध ला गरी मैं बाकी नार्मल एक और दियसे जिसके अंदर कैं 20%, 20% बथ जदा अमीर है 20% बहुत जदा गृईब है और बागी एवरेज-वाले कितने होगए 60% एवरेज वाले हैं तीनों ही normal distribution समझ़ पारे मत है ही तीनों normal distribution लेकिन तीनों का characteristics और लगाल लगे इसके अंदर बहुत planoigi ब्हुत कम मतलब में चुमित जादा सबसे जादा जो मॉंटरेट मैं इसके अंदर एक्स्ट् changingयव फोड़े ज़्यादा बीच वह थोड़े वह भी When we Chow Mirs spendion एक्स्टडी कैसे काम में और इसके अंधर जो एक्स्ट्रीं वाले वो बहुत ज़्यादा है और बीच वाले वो और कम है तो इस तरीके से यह नॉर्मल डिस्टिबुशन तो इसको अपने स्टेडी कैसे करते हैं कोड़ों से इसके से बाकि यह बहुत आसान सही है कुछ फॉर्मॉल आपको याद करने होंगे इंट्रोडक्शन इन डिस चैप्टर यू विल लर्न वेडियस टेक्निक्स अब डिस्टिबुशन बेटून देविज शेप्स अब देश्टिबुशन के अलग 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 फ्रीक्वेंसी दिस्टिबुशन के से जो उनको आप पाएंगे इसके बाद में अपन ये नॉर्मल इस्टिबुशन वगेर इनके बारें बात करने की बात करना जो बंद कर देंगे दिस्टिबुशन कमा के देगा और इस्टिबुशन इदर और अधर होगा लेकिन अपने को पूरा फ्रीक्वेंसी दिस्टिबुशन समझ आया क्या उससे नहीं वो नहीं आयेगा कि एक्स्टिम वाले कितने ज्यादा तर फ्रीक्वेंसी जो किस तरीके से यह वो सारा पूरा समझ आयाएगा तो पूरा किस के साथ समझ आयाएगा इट इस पॉसिबल टो है फ्रीक्ेंसी डिस्टिबुशन विच डिफर वाइड लेन देर नेचर एंड कॉमपोजिशन एंड येट में है रसेम सेंट्र टेंडेंसें डिस्पर्शन वह कह रहा है कि दो के सेंट्रल टेंडेंसे और डिस्पर्शन से वैलू से मह सकते हैं लेकिन फिर पिर पी उनका फ्रिक्वेंसी दिस्टिबुसन पर देर इस नीट टू सब्लिमेंट इस मेजर्स आपको किसी और साथी की जरुति जो उनको और ज्यादे अच्छे से बता सके और वह इस चप्टर के अंदर हमने इसके नेस और कोटोसे से समझेंगे पहले इसके नेस की बात करें इसके नेस ओडिस्टिपूशन इस डिफाइ को सिमेट्री सिमेट्री को आप हिंदी में अगर लिखे तो मलब जाय है सही से तरीके का जो से पर उसकी कि नहीं है इनने सिमेट्रिकल डिस्टिपूशन दव मीडियन इन मोड एडम एड़ एकल टो इच अदर कि नॉरमल तीपूशन होगा थो समय होगा वह समय मारीम 3 उते से 7 और मीन मोड और मीडियम दूसरे को यह किया करते पूरे नॉरमल ते उन को क्या करते हैं दो इससों बार देते हैं clear यह इस तरीके से आपने बात की थी that one part of the mirror image of the other एक जो वो क्या होगा दूसरे का अधा part होगा सिता गिता राम श्याम वैसा होगा clear if some observations of very high magnitude are added to such a distribution its right tailgate effect देखिए यह जो था कि यह इस तरीके से normal distribution था ठीक है अब इसके अंदर इस साइड में जैसे बहुत अमीर लोग थे हैं यहां पर बहुत गरीब लोग थे अब अमीर लोग थे उनके अंदर क्या होगा एकदम से कुछ और जो है वो ज्यादा जुड़ गए जैसे उसके अंदर और ज्यादा जुड़ेंगा तो फिर यह क्या होगा सिप जो वो कैसा होगा इब है और यह जेता जएड़ जाए घंडर थोड़ा सा मुल होगा किलेर सिसे के अंदर बहुत गरीब लोग जो वह जोड़ दीन तो फिर यह क्या हो जाएगा तो इधर ज्यादा हो जैएगा और अधर क्या हो जाएगा कम हो जाएगा कंदम से ता लेकिन इस वार्ग किस yod था बदर जहता है उसके उपर डिपेंड करेंगे विज बोध जादे गरीब उनको क्या केते एक्स्रीम ऑबजरवेशन जो जादा हो जाएगा मीडियन से और मीडियन जो जादा होगा मोड से वैन वो कब होगा जब वो पॉजिटिव लेश्क्योड होगा और उसका देश्ट आप जिट क्या कह रहा है एक्सटीम अबजर्विस्ट अगर लेप्टेंड साइड के अंदर जोड देंगे तो क्या आप मोड हो जाएगा और उस से अपन क्या कहें गे ए पर जेंस अप देश्टीम लेप्ट अड साइड डिस्ट्रि मेकसित नेगेटिव लेस्कूड इसक्व इसक्रियर सिप्टर जो मैथर्व अपन इसकी नेश्क के दिखिए वह भी देखिए उससे पहले एक बार आप इस को यहां पर आजाए अपने देख लेते देखो यह तो क्या सिमेट्रिकल यह गलत बना रखा है कि इंटर्सेक्ट कि एक से में ना कि यह भी इसको है यह इसको यह इसको यह लाइन टच नहीं है थी का लिख देता हूं मार कि अब टच नहीं ते देखो यह तो था सिमेट्रिकल डिस्टिबुशन अब पॉजिटिवले स्क्यूर मतलब क्या हुआ यह इस साइड के अंदर क्या होगा ज्यादा हो गया और नेगेटिव स्क्यूर मतलब क्या हो गया इस साइड के अंदर जदा हो गया इस साइड के अंदर जदा हो गया इस साइड के अंदर जदा हो गया बढ़ गया और नेगेटिव मतलब की इस साइड बढ़ गया आप सर याद कैसे रखोगे एक्जाम के अंदर कैसे याद र इस साइड में तो क्या हो गया और एस साइड के अंदर क्या होगा ठीक है नेगेठिव मतलब इसको क्या रेंगे लेट एंड साइड हरो एक है अगर यहां से ब्रहए करने का तरीक किलिए यह आद करने का नहीं दह्reeकर के सिस्य भी तरीके से आद रखी है अब यहां पर में चीज जो वह इन तीनों का रिलेसंशिप में यह तीनों ज्यान रखी देखो कैसे याद रखो आप सिर्फ इतना रखेगा लेप्ट-ेंड साइड या नेगेटिव जो इसका मतलब क्या है कि लेप्ट-ेंड साइड से मुखा मारा और राइट-ेंड साइड मत मतलब की लेप्ट-ेंड साइड से दब हो है उसे नेगेटिव करते हैं मोड तो फिक्स है मोड हमेशा क्या होगा जहां सबसे ज्यादा फ्रिक्वेंसी वह मोड है तो यह मोड तो यहां पर फिक्स रहेगा क्लियर मोड के अंदर कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं और मीडिय उसको observation से मतलब नहीं उसको तो number of observation से मतलब मतलब होगा मीडियन अचना 10 into 15'30 or पढंच करोड़ तो भी आएगा समन थी तो पसके सावप चास परोग नहीं पड़ता है क्लिर तो मीडियन जिए वह Das मोड वाली सिट्विशन बाकि जो बचेगा एक्स बार होगा क्लियर तो यह इन तीनों का रिलेशन सिप जो वो याद रखेगा कैसे सीधा पूछा जा सकता है कि पॉजिटिव ले इसक्यूड है तो उसके अंदर बताए कि मोड की पॉजिटिव इसक्यूड है और बताए उसक तरीके से कर दिया मोड मीडियन और एक्स बार कि अब बताए इसमें से सही कौन सा होगा तो यह चीज़ा आपको ज्यान होने चीजिए अब जो है यह जुकाओ यह कितना दबा हुआ है इसको कौन करेगा और कैसे कैलकुलेट करेगा उसके लिए हम क्या करते हैं इसके उन्ह साथ करेख लिए घुठाज करेख क यह जा है काल पीर्सन ना कितना काम कर लिया तम ने क्या का इस प्रीम ने क्या आपको यह नहीं नौटिस ने म्हीन अन मोडर नोटेक्व नोटिगुल ने स्क्योड़िस्टीपिसन ठीक है थे काल पीरसन मेजर सप इस्क्यूनशर जिएस इसको आगे बताता हूं देगो since mean is equal to mode in symmetric distribution mean minus mode can be taken as absolute measure of skewness यह हो समझेगा इसने जो formula हो किस तरीके से दिया है कि अगर आपको skewness calculate करने तो आप क्या कीजी समझेगा mean minus mode upon standard division सर क्या बात कर रही है ऐसा formula क्यों बना देखो पहली बात अगर यह positive skewed है यह negative skewed difference किसका बढ़ेगा mode or mean का medium तो बीट का बीट यह उसको फरक नहीं left and side भी है तो यह mode or medium का ही difference जो बढ़ेगा clear यह बात आपको समझेगा और यह difference जो उसको measure कौन करता है इसके अंदर अभी अपने पढ़ गए standard deviation सर के जैड़ इकल तो क्या पढ़ाता है वो जो एक्स माइनस एक्स बार जो आपन इस्टेंडर डिवीस निए इस नॉर्मल डिस्टिबूशन को कि जो वेरियस न उसको कौन का और थिए स्टेंडर डिवीस ने का तो इसने फॉर्मूला क्या बना है इस काल से काल पीर सिने का आपको स्क्यूनियों करना है तो मीन माइनस मोड डिवाइड़ इस्टेंडर सरम ने का कि यह फॉर्मुला कैसे चेक कर और नहींsel नहीं अगर इनके बीच में बढ़ गया 15 और पांच होगा मलब कि इनके अंदर इसक्यूनेस आज चुका है तिरचापन आज चुका है यह एक जामपल दे रखा है रिलेटिव मेजर इंडिपेंडेंट आप यूनिट आप मेजरे डिपाइन देपाइन काल पीरसन जो कॉफिसेंट कि इसक्योन बाइब यहां पर समझ जीगा देशाइन आप स्क्योनेस गिवस्ट रखेंट आप दा मैगनिटू अगर पॉजिटिव प्लस आया तो इसका मलब की पोजिट पॉजिटिव है और मैने साय तो नेगिटिव एफ एसके इसक्वनेस जो आवाया है वो पॉजिटि क्राल से मेंटिकले से बहुत द्यान से पड़िए काल पीर सनना जो दिया तहीं धिया तो यहले संसे बहुत ही important है कि mean minus मोडS जोगे बाए इसने क्या यह का इससे आप मोडS पता कर कर लोगे मीन मीडियन जो उसके बेचारे कोई नाम की नहीं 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 लेंगए यह बात नहीं हम तो अगर आप मीन और यह द्जवगे न मॉड्त हम तो मीडियन पता भी देंगे तोंना उन्हें का कैसे तदनान का मीन और मीन में सब्वहाइब को लेस्ट कर दोगे तकि इसके एक्वल जाएगा तीन मीन माइनस मीडियन वर एड़ेकन नहीं लेकिन उसके अप्रोक्सिमेड में कार्स पियर्सन जो शुक्त क्योंनेसका मीडियन को किस तरीके से दिया था यह त्रीक एसाब से उसने दियाता है त्रीक त्रीका रोल जो वह क्या है वह मैं आपको से एंदर क्या होता है से बीठा वान एजीकुल होगा है 3 होता है घरा धाय। जब जग तो जब अगर यह . अगर यह तीन से जदाद हो जाता है जड़ा हनना हो जाता है इस मैं यह कहा है हैं उन्चा जो ओजखा जा इस ऊपन लैपार amento credit जो कहते हैं यह वाली सिच्वीशन हो जाती है अगर यहीं पर यह बीटा जो थो तीन से कम हो जाता है तो उसकeast के अंदर यह наг Never यह responds-जड गो पीक जब जवेप сопад रहुंड है और फेला हो ज़ेC falar जड़ा हो जाता है बर को यह बीताइब होता है यज्व पोरना दोको अच्हे से याद करना है आच एक यह बावले मुहर्लिए जो हो बावलिज अब और अपन सेशन के अनदर ही ती यह तक है वैसे देख लेतं हैं कुछ भी नहीं ही यह चे लिए चाहर ऑब देख लेते हैं को टोंस इस जो बacht देखें यह देखो इसने कह था मीन और मोड लिए ता इसने मीन और मोड की जगए क्या लिए दा इसने कि माली यहां क्यूपन है यह क्यों है यह क्योटु जैकि यूए क्यूट् तू और work पर क्योट्री माइनस मीडियन कर दो क्यों जोग वह मैं सभूछका किसके बराबर होगा मीडियन के बराबर जाएगा Q3, sorry, Q3 माइनस मीडियन और माइनस मीडियन माइनस Q1 ये वाला और इसी को ये क्या कर दीजिए नीचे की साइड में प्लस का साइन कर दीजिए तो ये आपको क्या मिल जाएगा इस Q-ness जो मिल जाएगा सेम वैसा का वैसा देखो इसने क्या किया क्वांटाइल लिया इसने क्वांटाइल ने लिया इसने क्या का ये है ये जैसे P50 है यह मान लीजी P30 है यहां आएगा P10 आएगा यहां P70 आएगा परसेंटाइल में अगर क्यालिट कर यहां जैसे P90 यह Q2 और Q3 और Q1 के हिसाब से ले रहा था यह क्या किया इसने P1 P10 P50 और P90 को कंसिडर करके किया P90 माइनस P50 P50 माइनस P10 P90 माइनस P50 और यह इसको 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 करने के लिए मेजर करने के लिए अलग अलग तरी के बताए पहला जो था हो था तो काल पियर्सन जो फॉर्मूला दिया वो किसके हिसाब से दिया अगि कि इसने जो है वो मीन और मोड को कंसिडर करके दिया पिर उसके बाद में जो है वो उसके जश्ट आ गया आगया बंतधी चैजश में बिए और उसके बाद में कहले जा यह चैening क्या किया ही एई परसेंटाइल जए उसको कंसिडर करके दिए एक जो और निकल नजाता है चार तरीका जिसमेंसे चौता तरीका जो मोमेंट के सब्सक्राइब के जाता है मोमेंट जो अभी अपने देखना है इसलिए यूवण 0,1 और यूटू जो यूट्री यह आपका अभी पूरा समझ नए आएगा कि अभी सिर्फ इसका एक बार फॉर्मॉला जो वह यह वाला चीज जो वह देख लीजिए गा बाकि अपन मुवमेंट जब पढ़ें उसके बाद में इसको एक बार और देखेंगे तो आपको यह सारी चीज जो समझ जाए जाएगा क्लियर अ अ शेच अचा ओषिपस में जाएगा लौटिक्व कि और यह उर्या फ्रेएग ओस-चालियू चाश्जिवर क्告诉 जाएगर यहां पर पीक जो हो जाता है तो उसके हम क्या केता है लेपो कौटिक, अगर यह मीडियम है तो spend measure कौटिक और यह पिक जो बहुत छोटा और फेलाव क्या होगा अ को मोड्रेट मतलब की ना जयादा ना कम अ और यहां पर क्या होगा पीक जो हो क्यों कम होगा और फैला ज्याओ ज्यादा हो क्लियर है के यह चीज़ याद रखीगा इसको जोगो मैजर कैसे करते बीटा टू से जो मेजर किया जाता है यह बीटा वन दिख दिया दें मैंने बीटा बाकि इसके अंदर कोई भी वह ज़्यादा है नहीं बाकि बीटा बीटू अगर तीन से ज़्यादा है तो उसके इसके इन डर जो यह वह कौन सा है यह गार्द कभ होगा जबीटा टू थीन से ज़्यादा होगा यह कभ होगा जब कभू विटा जो वह पैफ सब्सक्राइब कर आज को रहाँ कर थीक बातले क bowls श्यादerson ऑम स्सरे में ना आपका जो वो इसके उनेस और कोटोसिस होता है और नॉर्मल डिस्टिपुशन जो वो कम्पलीट होता है यहां तक आप अच्छे से इसको रिवाइज कीजिएगा बहुत अच्छे से पढ़िएगा इसके अंदर पर एक पार्ट बचा है कि इसके उनेस को मौमेंट से कैसे कैल कैलकुलेट करते हैं जो पर मौमेंट वाला जो सेशन लिएगा उसके बाद में उसको पढ़ लीजिएगा तो आपको आसनी से समझ आएगा असते रहिए मुस्कुरते रहिए और अगर आपको सेशन पसंद आए तो अपने साथ जारूर जारूर शेर कीजिए और इनोट को एक बार पढ़ लीजिएगा गोत्रू कर लीजिएगा ताकि आपको और ज्यादा अच्छे से क्लेर समझ आसके बहुत बहुत धन्यवाद